नमस्कार ये आकाशवानी है अभी आप तादू याजो से समाचार सुनेंगे पहले मुख्य समाचार पधानमंत्री नरंदर मोदी ने आज एथेंस में ग्रीस के राष्ट्रपती कैटरीना सकेला रोपोलू से भेट की बैटक B20 इंडिया भारत के विश्व उतरदाई त्वरित प्रगतिशील सतत समान व्यापार पर अधारित है इस्ट्रो ने चंद्रियान तीन के लेंडर से रोवर प्रज्यान के चंद्रमा की सता पर उतरने का विडियो जारी किया मोसम विभाग में हिमाचल प्रदेश, उत्राखंड और पंजाब में अगले दो दिन में तेज बारिस की चैतावनी दी विश्व बैटमिंटन चेंप्रेंशिप के पुरस सिंगल्स के क्वाटर फाइनल में एच एस परनोय और पुरस डबल साथविक साहराज रंका रेडी तधाची राक्षितिक की जोरी अब भी चुनोती रही दी अब समचार विश्थार से तधान मंति नरंदर मोदी ने आज एटेंस में ग्रीज के राष्टरपती कैटरीना सकेला रोपोलू से भैट की श्री मोदी और राष्टरपती सकेला रोपोलू ने दोनों डेशों के बीच संबंदों को श्रिदर बनाने के लिए चर्चा की ग्रीज के राष्टिपटी सकेला रोपोलू से भेंट के दोरान प्रदाहन मंत्री नरंद्र मोदी ने चंद्रियान तीन मिशन की सफलता पर भी बात की उन्होंने कहा कि चंद्रियान तीन की सफलता अकेले भारत की नहीं बलकी पूरी मानब जाती की सफलता है प्रधान मंत्री ने कहा कि चंद्रियान तीन मिशन द्वारा एकत रखिये गए डेटा के परिनाम पूरी वेग्यानिक समुदाय और मानब जाती की सहायता करेंगे इससे पहरे श्री मोदी ने ग्रीस में आज अग्याद सेनिको के समरक पर पुस्पांजली अरपित की इसके बाद प्रधान मंत्री के सम्मान में गाड अफ ओनर दिया गया अग्याद सेनिको का समारक एक युद समारक है जो एथेंस के सिंटेग्मा स्क्वेर में पुराने रोयल पैलस के सामने स्थित है ये भिवन युद्धों के दोरान मारे गए ग्रीस के सेनिको को समरक एक समरक है पिसले चारिस वर्षों में किसी भारतिय प्रधान मंत्री की ये पहली ग्रीस यात्रा है एथेंस में होटल के बाहर प्रवासी भारतियों ने प्रधानमंत्री मोदी का गरम जोसी से स्वागत किया श्री मोदी दोनों देशों के ब्यापार प्रमुखों के साथ साथ ग्रीस में भारति समुदाय के साथ बाचित करेंगे भारत और ग्रीस के बीच पुराने संबंध है जो हाल के वर्षों में समुंतरी परिवहन, रक्षा, व्यापार और निवेश्चे से शेत्रों में और मजबूत हुए हैं इससे पहले श्री मोदी आज सवेरे दक्षिन अफरिका में से ग्रीस की राज़दानी एथेंस पहुंचे दक्षिन अफरिका में उन्होंने पंद्रवे ब्रिक्स शिखर समिलन में भाग लिया और भारत के संबंदों को स्टुदर करने के लिए कई विश्वनेताओं के साथ दिपक्षे बैठक की बीटवेठक भारत दो हजार तेज आज नई दिल्ली में शुरू हुई ये बैठक बीटवेठक इंदिया भारत के विशे उतरदाये त्वारित प्रगतिशील सतत समान व्यापार पर अधारित है इस बैठक को संबोधित करते हुए भारत जीटवेठ के शेरपा अमिताब कांट ने कहा कि हमारा देश विद्धी के त्रिवतागति का शाक्सी है और शीग्र ये विश्व में तीसरी सबसे बरी अर्थव्यवस्ता बनने वाला है उन्होंने जीटवेठक की अधिक्षता को जनता की अधिक्षता बनाने के लिए चार प्रमुक प्रात्मिक्ताओं पर बल दिया शेकंड ने कहा कि भारत संरक्षनवादी उपायों को हटाने पर फोकस करते हुए ससक्त सतत समावेशी और संतूलिद आर्थिक विद्धी पर जोर दे रहा है उन्होंने ये भी कहा कि सतत विकास लक्षे हासिल करने के लिए गती को त्वरि वित्य विवस्ता पर जोर देने पर बल दिया ताता संस के कारेकरी अध्यक्स तता B20 भारत के अध्यक्स एन चंद्रशेक घरन ने कहा कि भारत ग्रोबल साउट शेत्र में विशेश रूप से समान वृद्धी के लिए कृत संकल्भ है उन्होंने कहा कि भारत के वृद्धी और मास्टरकार्ट माइकल मेबाक के कार्यकारी अधिकारी और विश्व आर्थिक मंच की अध्यक्ष भी बैठक में भाग लेंगे। विवन शेत्रों में भारत की अधिक्षता के लिए साथ कारेबल बनाएं गए है व्यापक संद्राच आत्मक कारिसूची पर फोकस करने और विचार विमर्ष के लिए B20 भारत अफ्रिकी अर्थिक एकिकरन पर व्यापार में परियावर नियर सामाजिक और साशन के लिए दो एक्षन परिस्दों के माध्यम से कार्य कर रहा है। तीन दीन के बैठके दोरान केंद्रे मंत्री निर्मलासीता रमन, धर्मेंदर प्रधान, डॉक्टर S.J. शंकर, विवेन देशों के ब्यापार मंत्री और कई ब्यापार प्रमुक्त वैश्विक स्तर पर ब्यापार से संबदित मुद्दों पर अपने अपने विचारों को को प्रोचसाहित करने के लिए मेरा बिल, मेरा दिकार नाम से एक चालन प्रोचसाहन योजना शुरू कर रही है। प्रायोगिक रूप से ये योशना 1 सितंबर 2023 को शुरू होगी। आरम में इसे पुडुचेरी, दादरनगर हवेली, दमंडीव और असम, गुचरात तथा हर्याना राजियों में शुरू किया जाएगा। रश्टरपती द्रोपुदी मुर्मु ने कहा कि चंद्रियान तीन मिशन से चंद्रमा के बारे में नई जानकारी प्राप्त होगी। उन्होंने कहा कि इससे पूरे दुनिया को लाब होगा। रश्टरपती ने कहा कि भारत आभूत पूर्व सफलता प्राप कर चंद्रमा के दक्षिनी द्रूप पर पहुँचने वाला पहला देश बन गया है। रश्टरपती मुर्मू ने आज रश्टरपती भवन के सांस्कृति केंद्र में ब्रह्मा कुमारी संस्ता की पूर्व प्रमुक दाधी प्रकाशमनी की स्मिती में एक डाग टिकेट जारी किया। ये डाग टिकेट दाधी प्रकाशमनी की सोलवी पुनियति थी पर संचार मंत्रा लेके डाग विभा की माई स्टांप पहल के अंदरगत जारी किया गया। इस अपसर पर राश्टरपती ने कहा कि दाधी प्रकाशमनी ने आध्यात्मिकता के माध्यम से भारते मुल्यों और संस्कृति को भारत और विदेशों में फैलाया। उन्होंने कहा कि दाधी प्रकाशमनी के नेत्रुत्व में ब्रह्मा कुमारी संसान दुनिया में महिलाओ के नेत्रुत्व वाला सबसे बड़ा आध्यात्मिक संगुटन बन गया। राश्टरपते ने कहा कि एक सचे नेता के तरह वो चुनोती पून वरिस्तितियों में भी विश्वास और साहस के साथ ब्रह्मा कुमारी परिवार के साथ खरी रही और सदेव उनका माग दर्शन किया। केंद्रे आयुष मंत्री सर्वनन सोनुवाल ने कहा कि पारंपरिक और आधुनिक दवाओं को एक साथ मिलाना होगा। उन्होंने कहा कि दोनों का लक्ष बिमारियों की रोग ठाम करना है। श्री सोनुवाल ने आज गौहाटी में आयुष एक पर पूर्वत्तर राजियों की शेत्रि समिक्षा बैठक में ये बात कही। उन्होंने कहा कि आयुष मंत्राले और स्वास्त एवं परिवार कल्यान मंत्राले लोगों को सर्वत्तम स्वास्त से वापदान करने के लिए मिलकर काम कर रहे हैं। इस अबसर पर आसाम के मुख्य मंत्रे हिमांद विश्वा सर्मा ने कहा कि बिच्रे नौ वर्षों में आयु इसको अंतराष्य पहचान मिली है। श्री सर्मा ने कहा कि पुर्वतर राज आयुशेत्र के लिए महतपून है क्यूंकि इस शेत्र में और शिदिय पोधे उपलब्ध है। वर्स 2019 में चंद्रमा के चारो और चकर लगा रहे चंद्रियान दो के और्बिटर ने चंद्रियान तीन के लेंडर विक्रम के चित्र लिये हैं। चंद्रियान दो में लगे उच गुनवर्ता वाले कैमरे ने चंद्रमा की सता पर मौजूत लेंडर की तस्वीरे भेजी हैं। फार्टी अंतरक्ष अनुसंधान संगटन इस्रो ने कहा है कि चंद्रमा के चारो और सबसे अच्छा रिजोलूशन वाला सबसे अच्छा चित्र है। कुछ देर पहले इस्रो ने लेंडर विक्रम के रैम पर नीचे आते हुए रोवर प्रग्यान का वीडियो भी जारी किया। कि आपदा प्रवंदन प्रदिकरन के अनुसार अब तक राज्ये के सरकारी विभागों को 8,450 करोर रुप्य का नुकसान हुआ है। राज्ये में तेजवर्षा, बादल फटने और भूसकलन से अब तक 366 लोगों की जान जा चुकी है। 343 लोग घायर हुए हैं और 40 लोग अब भी लापता है। मौसम केंदर सिमला के निदेशक सुरेंदर पॉल ने बताया कि प्रदेश में अभी वर्षा से राहत मिलने की संभावना नहीं है। मौसम विभाग ने आज और कल तेजवर्षा का यलो अलड जारी किया। उत्रखंड ने आज राजदानी दहरादून सहित अधिंकस हिस्सों में मौसम साब बना हुआ है और अंशिक रूप से बादल चाय हुए। मौसम विभाग ने अगले दो दिनों तक राजे में अलगलक स्थानों पर हलकी से मध्यम वारिस और गरच के साथ बोचारे पढ़ने का अनुमान लगाया। इस बीच चमोली जिले में बदरिनाद राश्टी राजमार्क को वहनों के अबागमन के लिए खोल दिया गया है। कॉपनहेंगेंग में विश्वर बैटमिंटन चेंपेंशिप के पूरस सिंगल स्क्वार्टर फाइनल में आज भारत के एचेस प्रनॉय का मुकाबला डेन्मर्क के विक्टर एक्सलसन से होगा। इसे के साथ ये समाचार बुलेटन समाब्द हुआ। नमस्कार।